बीते दिनों सोशल मीडिया पर एक वीडियो वाइरल हुआ जिसमें OTT कंटेस्टेंट उर्फी जावेद काफी बोल्ड अंदाज में एरपोर्ट पर नजर आ रही हैं इस वीडियो के साथ ही बॉलिवुड के गीतकार और लेखक जावेद अक्तर का एक बयान भी तूल पकड़े हुए है जिसमें उन्होंने RSS की तूल नाज तालिबान से कर दी है इसके बाद से सोशल मीडिया पर कुछ ऐसी पोस्ट सामने आये जिसमें उर्फी जावेद और जावेद अक्तर को पोती और दादा बता दिया गया आईए आपको बताते हैं इन दोनों के बीच रिष्टे का सच ट्वीटर पर एक व्यति ने वीडियो शेर करते हैं कहा यह जावेद अक्तर की पोती उर्फी जावेद है मुंबई एरपोर्ट पर इसका पहनावा देखिए तालिबानी चाहने वाले लोग बताएं इसको सरिया कानून के अनुसार क्या सजा बनती है इस तरह के कैप्सन के साथ इस वीडियो को फेस्बूक और ट्वीटर पर हजारों लोग पोस्ट कर चुके हैं दरसल सोसल मीडिया पर दोनों के वीडियो वाइरल होने के और दोनों के नाम में जावेद आने के बाल कुछ लोगों ने ऐसे ट्वीट किये इन ट्वीट में उर्फी के कपड़े पर आपती चताते वे उन्हें जावे दक्तर की पोती बताया जा रहा है लखतार ऐसे कई पोस्ट सामने आने पर इस मामले में खुद जावेद की पत्नी सवाना आजमी को सामने आकर बात करने पड़ी सवाना के टीम ने उनकी ओर से बयान जारी करते हुए कहा है कि उर्फी और उनके परिवार से कोई रिष्टा नहीं है ये किसी ब्यक्तिकी सरारत है जिसने ऐसे पोश्ट करके जावे रक्तर के खिलाब माहौल बढ़ाने की कोशिस की है शावाना के इस बयान के बाद भी सोशल मीडिया पर लगतार है से पोश्ट सामने आते जा रहे हैं आपको पता दे की जावेर अक्तर की दो पोतिया है शाक्या अक्तर और अकीर अक्तर ये दोनों फिल्मेकर और एक्टर फरहान अक्तर की बेटियां है बॉलिवुड और एंटर्टेन्मेंट ये ठबरुक लिए देखके रहें ये एवी भी एंटर्टेन्मेंट